सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद हैं। नंबर एक, पुरुषवाचक। नंबर दो, निश्चयवाचक। नंबर तीन, अनिश्चयवाचक। नंबर चार, प्रश्नवाचक। पाँच, संबंधवाचक। नंबर छः, निजवाचक सर्वनाम। सबसे पहले हम पुरुषवाचक सर्वनाम के बारे में बात करते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम शब्द किसी पुरुष के नाम के स्थान पर प्रयोग किया जाता है, वे पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, तुम, वह आदि। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक, उत्तम पुरुष। बोलने या बातचीत करने वाला व्यक्ति जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग अपने लिए करता है, वह उत्तम पुरुष कहलाता है। जैसे मैं, मेरा, मुझे, हम, हमें, हमारा आदि। नंबर दो, मध्यम पुरुष। जो सर्वनाम शब्द सुनने वाले के लिए प्रयोग किया जाता है, उसे मध्यम पुरुष कहते हैं। जैसे तू, तुम, तेरा, तुम्हारा, आप, आपका आदि। नंबर तीन, अन्य पुरुष। जो सर्वनाम शब्द वक्ता किसी अन्य के लिए प्रयोग करता है, वह अन्य पुरुष कहलाता है। जैसे वह, वे, उसका, उनका, उनकी आदि। बच्चों, इस चित्र में मैं खेलने जा रहा हूँ। यहाँ पर मैं अपने लिए प्रयोग किया गया है, इसलिए यह उत्तम पुरुष है। और यहाँ तुम क्या कर रहे हो, तुम शब्द दूसरे सुनने वाले के लिए प्रयोग किया गया है, तो यहाँ पर यह मध्यम पुरुष है। और इस चित्र में वह पढ़ रहा है, जो वह शब्द है वह किसी अन्य के लिए प्रयोग किया गया है, तो यह है अन्य पुरुष सर्वनाम। सर्वनाम का दूसरा भेद है निश्चयवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द निश्चित रूप में किसी संज्ञा शब्द के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, वे निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे यह पुस्तक तुम्हारी है। इसमें यह शब्द निश्चयवाचक सर्वनाम है। यह मेरी गेंद है। इसमें यह शब्द निश्चयवाचक सर्वनाम है, क्योंकि यह निश्चित है कि यह गेंद मेरी ही है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द किसी अनिश्चित संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जैसे, कोई सैर कर रहा है। यहाँ पर कोई शब्द अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, क्योंकि यह निश्चित नहीं है कि कौन सैर कर रहा है। अब नेक्स्ट है, दूध में कुछ गिर गया है। अब दूध में क्या गिर गया? कुछ मतलब निश्चित नहीं है कि मक्खी गिर गई है या पत्थर गिर गया, क्या गिर गया। तो यहाँ पर कुछ शब्द अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। संबंधवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम से संबंध बताने के लिए किया जाए, उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे, जिसने बोया उसने काटा। यहाँ पर जिसने और उसने शब्द संबंधवाचक सर्वनाम है, क्योंकि यह वाक्यों को जोड़ रहे हैं। नेक्स्ट है, जितना पचा सको उतना खाओ। यहाँ पर संबंधवाचक सर्वनाम जितना और उतना है। प्रश्नवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द प्रश्न रूप में किसी संज्ञा शब्द के स्थान पर प्रयोग होते हैं, वे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे, तुम कौन हो? यहाँ पर कौन शब्द प्रश्नवाचक सर्वनाम है। किससे गिलास टूटा? यहाँ पर भी प्रश्न पूछा जा रहा है किससे, तो यह भी प्रश्नवाचक सर्वनाम है। निजवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों को कर्ता स्वयं अपने लिए प्रयोग करता है, उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे, मैं अपना काम स्वयं कर लूँगा। यहाँ स्वयं का मतलब अपने आप, तो अपने लिए प्रयोग किया गया है, इसलिए यह निजवाचक सर्वनाम है। इसी प्रकार आप अपने आप बुला लाइए। अपने आप शब्द जो है वह निजवाचक सर्वनाम है।